हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताने जा रहा हूँ Access Control List के बारे में। Access Control List होता क्या है, Access Control List लगाते कहाँ पे है, इसके टाइप और इसका बेनिफिट क्या है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Access Control List होता क्या है। Access Control List उसको हम लोग acl भी बोलते हैं। जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है Access Control List, इसके यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है एक्सेस कंट्रोल, ये एक्सेस को कंट्रोल करता है। तो Access Control List जो होता है हमारा एक रूल होता है जिसमें हम लोग ग्रांट करते हैं और डिनाई करते हैं एक्सेस को डिजिटल एनवायरनमेंट में करते हैं। अगर दूसरे भाषा में बात करें तो ये स्कीमा होती है जिसमें हम लोग एक्सेस को कंट्रोल करते हैं किसी यूजर के लिए किसी फाइल और डायरेक्टरी पर। जैसे कि किसी फाइल और डायरेक्टरी पे जो होता है ऑनर और उसका जो ग्रुप होता है एट ए टाइम में एक ही आदमी होता है। अगर आप चाह रहे हो कि किसी यूज़र को हम परमिशन दे, एक्सेस दे किसी स्पेसिफिक फाइल और डायरेक्टरी पे जो हमारे ये बिलोंग करता है डिफरेंट यूज़र और ग्रुप पे, और किसी और फाइल और डायरेक्टरी को हम लोग प्राइवेट रखना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम लोग acl का यूज करते हैं। इसका प्रैक्टिकल करके मैं बताऊंगा अभी। मैं यहाँ पे एक example देकर आपको समझा रहा हूँ। जैसे एक रूट यूजर है, इसने एक डायरेक्टरी क्रिएट किया है जिसका ओनर है रूट है और ग्रुप भी रूट है और उसका परमिशन है 755 है। और यहाँ पे एक टेस्ट यूजर है और ये चाह रहा है कि इस डायरेक्टरी को एक्सेस करने के लिए, तो ये रूट इसको कैसे एक्सेस देगा बिना ग्रुप चेंज किए हुए, बिना ओनरशिप चेंज किए हुए। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, या तो इस ग्रुप में ऐड करना पड़ेगा रूट ग्रुप में। अगर हम रूट ग्रुप में ऐड कर देते हैं तो इस ग्रुप के जितने भी परमिशन है, जो भी एक्सेस है, इस टेस्ट यूजर को मिल जाएगा। हम सिर्फ चाह रहे हैं कि सिर्फ acl डायरेक्टरी को मांग रहा है तो हम सिर्फ acl डायरेक्टरी को ही दें, तो इसके लिए हम लोग जो है acl का यूज करते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि acl हमारा सपोर्टेड है कि नहीं, हमारा जो OS है acl सपोर्टेड है या नहीं। तो उसको कैसे चेक करेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रेप कर लेंगे acl को, किसके अंदर में, बूट और कॉन्फ़िग के अंदर में। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे XFS जो है हमारा फाइल सिस्टम है और यहाँ पे acl सपोर्टेड है और यहाँ NFS पे भी ये सपोर्टेड है। अगर acl एनेबल नहीं है तो पहले आपको एनेबल करना पड़ेगा acl के साथ, उसके बाद आपको दोबारा माउंट करना पड़ेगा, फिर आप कर सकते हैं।
अब हम लोग बात करेंगे acl के टाइप के बारे में। तो acl दो टाइप के होते हैं, एक एक्सेस acl होते हैं, एक डिफ़ॉल्ट acl होते हैं। फर्स्ट जो हमारा होता है एक्सेस acl, ये हमारा कहाँ पे लगती है, ये फाइल और डायरेक्टरी पे लगती है। और जो डिफ़ॉल्ट हमारा acl होता है एसोसिएट होता है हमारे डायरेक्टरी के साथ। अगर कोई फाइल है वो दिन डायरेक्टरी के अंदर में है जिसमें acl लगा हुआ नहीं है, तो उसमें आप ये डिफ़ॉल्ट acl का यूज कर सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि acl का पैकेज इंस्टॉल है या नहीं, वो कैसे चेक करेंगे। तो उसके लिए होती है command R P M hyphen Q A करोगे, वहाँ पे ग्रेप कर लोगे acl को, तो यहाँ पे आपको ये पैकेज दिखा देगा। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये acl का पैकेज इंस्टॉल है, ये N F S A C L का पैकेज इंस्टॉल है इसमें, और अगर नहीं है तो आप उसको इंस्टॉल कर लीजिए, ये हम इंस्टॉल acl. अब हम लोग बात करते हैं कि acl लगाते कैसे हैं। तो acl लगाने के लिए हम लोग कमांड यूज करते हैं setfacl। अब setfacl होता क्या है, इसका जो पूरा नाम होता है set file access control list, और इसका हम लोग यूज करते हैं सेट करने के लिए acl जो किसी फाइल और डायरेक्टरी के लिए। अब जो दूसरा होता है जो acl लग जाता है उसके बाद हम उसकी कॉन्फ़िगरेशन को कैसे चेक करेंगे, तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं getfacl, और इसका पूरा नाम होता है get file access control list. और इसका यूज करते हैं हम लोग acl देखने के लिए किसी भी फाइल और डायरेक्टरी का। उसमें हमें क्या-क्या दिखाता है, फाइल नेम दिखाता है, ओनर दिखाता है, ग्रुप दिखाता है और उसके परमिशन को दिखाता है हमारा। अब मैं यहाँ पे acl के कुछ कमांड्स बता रहा हूँ। acl जो है किसी यूजर के लिए लगानी है तो उसके लिए कमांड होती है setfacl, यहाँ पे हाइफन एम, एम से मॉडिफाई होता है, और यहाँ पे यू, उसके बाद यूजर जिस यूजर के लिए लगाना है उसके बाद यहाँ पे परमिशन जो आपको परमिशन देनी है, और जो यहाँ पे आएगी आपकी फाइल और डायरेक्टरी का नाम आएगी। अगर किसी ग्रुप के लिए लगानी है तो यहाँ पे कमांड सेम रहेगी setfacl hyphen M, यहाँ पे जी फॉर ग्रुप के लिए यहाँ पे ग्रुप का नाम देना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे परमिशन, उसके बाद यहाँ पे आपका फाइल का नाम आएगा। अगर आपको acl remove करना है तो उसके लिए कमांड होती है setfacl hyphen x। अगर आप यहाँ पे यूजर के लिए हटाना चाह रहे हो तो यहाँ पे यू आएगा, और ग्रुप के लिए हटाना चाह रहे हो तो आपको यहाँ पे जी आएगा, और यहाँ पे यूजर का नाम देना है आपको, उसके बाद यहाँ पे फाइल का नाम। उसके बाद नेक्स्ट कमांड हमारी जो आती है ये कमांड होती है कि अगर पहले से कोई फाइल या डायरेक्टरी बनी हुई है उसका acl कॉपी करना है तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं getfacl, उसके बाद यहाँ पे फाइल नेम पुराना वाला, उसके बाद setfacl, उसके बाद hyphen hyphen set hyphen file, उसके बाद यहाँ पे इक्वल हाइफन, उसके बाद यहाँ पे जिस पे आपको चेंज करना है। अगर आपको डिफ़ॉल्ट acl कॉपी करनी है तो उसके लिए कमांड होती है get F S L hyphen hyphen access, उसके बाद यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम, उसके बाद पाइप, उसके बाद यहाँ पे set F S L hyphen D for default, उसके बाद ये एम से होता क्या है जो सेम स्ट्रक्चर से वो कॉपी करेगा, उसके बाद हाइफन डी I R.
अगर आपको पूरे से हटाना है acl इंटायर पे तो उसके लिए कमांड होती है setfacl हाइफन बी और यहाँ पे फाइल और डायरेक्टरी का नाम। इसका भी हम लोग प्रैक्टिकल करके भी देखेंगे। और आपको ज़्यादा डिटेल्स में चाहिए तो यहाँ पे मैन और setfacl कर सकते हो। और आपको यदि getfacl का डिटेल्स चाहिए और भी ज़्यादा तो आपको मैन getfacl कर सकते हो। हेलो दोस्तों, अब मैं आपको प्रैक्टिकल करके बता रहा हूँ कि acl कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले एक डायरेक्टरी क्रिएट करते हैं, M K D I R A C L underscore एक डी I R के नाम से एक डायरेक्टरी क्रिएट की। इसका परमिशन चेक कर लेते हैं और group L S hyphen L D, उसके बाद यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम। ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका परमिशन अभी है सेवन फाइव फाइव है और इसका जो ओनर है रूट है और ग्रुप जो है आपका रूट है। अब क्या करते हैं हम लोग टेस्टिंग पर्पस के लिए दो यूज़र क्रिएट करते हैं, यूज़र एड टेस्ट वन और एक क्रिएट करते हैं टेस्ट टू के नाम से। अब हम लोग क्या करते हैं कि चेक करते हैं कि ये जो हमारा टेस्ट वन है यूज़र, ये क्या इस डायरेक्टरी को एक्सेस कर पा रहा है, जबकि यहाँ अदर्स के लिए रीड और एग्जीक्यूट की परमिशन है। तो स्विच करते हैं टेस्ट वन से। अब हम लोग इसको एक्सेस करते हैं C D A C L D I R. अब देखिए ये यहाँ पे एक्सेस कर गया, लेकिन यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इसको सिर्फ रीड की और एग्जीक्यूट की परमिशन है, इसलिए यहाँ पे ये सी डी कर गया। अब क्या यहाँ पे ये फाइल बना पाएगा? नहीं बना पाएगा। चेक कर लेते हैं। अब देखिए इसको यहाँ पे फाइल बनाने नहीं दे रहा है क्योंकि यहाँ पे इसको राइट की परमिशन नहीं है। अब हम चाह रहे हैं कि जो टेस्ट वन यूज़र है इस डायरेक्टरी को एक्सेस करे, रीड राइट की एग्जीक्यूट की परमिशन दे, सिर्फ इसी को, बिना ओनरशिप चेंज किए हुए और बिना ग्रुप चेंज किए हुए। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं रूट पे दोबारा। अब इसका हम देखते हैं कि इसमें acl लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ, वो कैसे चेक करेंगे। तो उसके लिए कमांड होती है getfacl और उसके बाद यहाँ पे acl डायरेक्टरी का नाम। अब देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो परमिशन है अभी हमारा रीड राइट एग्जीक्यूट का है, अभी रूट यूजर के लिए, ग्रुप के लिए क्या है, रीड और एग्जीक्यूट है, अदर्स के लिए हमारा रीड एग्जीक्यूट है, इसीलिए यहाँ पे ये सीडी कर पाया है। ठीक है, और इसका जो ऑनर है अभी रूट रूट है। अब हम चाह रहे हैं कि ये यहाँ पे फाइल बना नहीं पा रहा है, ठीक है, तो इसके लिए हम परमिशन दे सिर्फ इसी डायरेक्टरी के लिए दें। तो हम क्या करते हैं, अब इस पर acl लगाते हैं। तो उसके लिए कमांड क्या होती है, setfacl, उसके बाद हाइफन एम, उसके बाद यूजर, इस यूजर का नाम क्या है, टेस्ट यूजर, टेस्ट वन, और उसके बाद इसको हम परमिशन क्या देना चाह रहे हैं, रीड राइट और एग्जीक्यूट की हम इसको परमिशन दे रहे हैं। सिर्फ इसी यूजर के लिए दे रहे हैं, टेस्ट वन के लिए दे रहे हैं, बाकी और कोई भी यूजर इसको इस फोल्डर को राइट नहीं कर पाएगा। ठीक है, अब कहाँ पे देना है हमें, acl डायरेक्टरी को। ठीक है, अब हम चेक करते हैं यहाँ पे कि हमारा ये लगा या नहीं लगा। अब इसके लिए कमांड होती है getfacl, उसके बाद यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम। अब देखिए यहाँ पे कुछ चेंज हुआ है। अब यहाँ पे यूजर्स पे जहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ टेस्ट वन आ गया और इसको जो परमिशन है रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन है। अब देखते हैं कि यहाँ पे जो परमिशन हमारा क्या था, सेवन फाइव फाइव था, अदर्स के लिए हमारा रीड और एग्जीक्यूट था। ठीक है, दूसरे तरीके से हम इसको चेक कर सकते हैं यहाँ पे acl. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए एक आ रहा है यहाँ पे प्लस का साइन बन के। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक तो प्लस साइन बन के आ रहा है और इसके जो परमिशन है यहाँ पे भी देखिए कोई परमिशन चेंज नहीं हुआ है। इसको यहाँ पे अदर्स के लिए जो बाकी और यूजर्स है उसके लिए रीड और एग्जीक्यूट ही है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो इसकी जो परमिशन चेंज हो गई है, रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन। अब टेस्ट करते हैं हम लोग कि यहाँ पे जो हमारा यूजर था टेस्ट वन फाइल बना नहीं पा रहा था। अब इसको दोबारा चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे फाइल बना पा रहा है। तो सबसे पहले हम लोग स्विच करते हैं टेस्ट वन पे। अब हम लोग दोबारा उस डायरेक्टरी पे जाते हैं, सी डी acl. अब यहाँ पे दोबारा एक फाइल बनाते हैं टच फाइल वन के नाम से। अब देखिए यहाँ पे एक हमारा फाइल बन गया। ठीक है, ये हमारे acl का बेनिफिट है। हमने क्या किया, वहाँ पे किसी और को एक्सेस ना दे के सिर्फ ये टेस्ट वन को एक्सेस चाहिए था, तो हम लोग सिर्फ टेस्ट वन को ही एक्सेस दिए उस डायरेक्टरी का। इसी तरह हम लोग ग्रुप के लिए लगाते हैं। अब हम लोग ग्रुप के लिए लगाते हैं तो सबसे पहले हम लोग चेक कर लेते हैं जो अभी टेस्ट टू के नाम से जो यूजर बनाते हैं उसका ग्रुप चेक कर लेते हैं, टेस्ट टू, और टेस्ट टू का ग्रुप जो है हमारा है टेस्ट टू ही है। ठीक है, तो पहले हम लोग स्विच करते हैं टेस्ट टू पे। ठीक है, हम लोग स्विच कर गए। अब हम लोग सी डी करते हैं। अब देखिए ये भी हमारा लैंड कर गया, क्योंकि हमें, क्योंकि ये जो है इसको रीड और एग्जीक्यूट की परमिशन है। अब क्या ये फाइल बना पा रहा है?
अब देखिए इसको भी फाइल बनाने नहीं दे रहा है क्योंकि हमने टेस्ट वन को ही सिर्फ एक्सेस दिया हुआ था। अब हम चाह रहे हैं कि जो टेस्ट टू का ग्रुप है उसको सिर्फ एक्सेस दें हम। तो दोबारा चलते हैं रूट पे। अब यहाँ पे फाइल का दोबारा देख लेते हैं परमिशन। अब देखिए यहाँ पे अदर्स के लिए जो है रीड और एग्जीक्यूट है, इसलिए यहाँ पे ये टेस्ट टू हमारा लैंड कर गया था, ठीक है। लेकिन getfacl में आप देखोगे और यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम दोगे तो यहाँ पे देखोगे सिर्फ टेस्ट वन के लिए ही हमने रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन दिया हुआ है, बाकी टेस्ट टू जो है हमारा एक्सेस नहीं कर पा रहा, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, टेस्ट टू के ग्रुप को हम लोग एक्सेस देते हैं। तो ग्रुप पे कैसे acl लगाते हैं, तो उसके लिए क्या कमांड होती है, setfacl हाइफन एम, उसके बाद यहाँ पे जी, उसके बाद आपको लगाना है किस ग्रुप के लिए, टेस्ट टू के लिए, ठीक है। अब इसको परमिशन क्या देना है हमें, रीड राइट और एग्जीक्यूट की परमिशन देनी है, और कहाँ पे देनी है, acl डायरेक्टरी पे, ठीक है। अब हम लोग चेक कर लेते हैं इसका परमिशन, यहाँ पे देखते हैं एल एस एल डी करते हैं, उसके बाद acl। अब देखिए इसके परमिशन में हमारा कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। ये प्लस इसलिए आ रहा है क्योंकि टेस्ट वन के लिए हम लोगों ने लगा के रखा है, ठीक है। अब getfacl से चेक कर लेते हैं लगा या नहीं लगा ग्रुप के लिए। अब देखिए यहाँ पे आपको चेंज मिल रहा है, ठीक है, टेस्ट टू, ये टेस्ट टू जो ग्रुप है हमारा, इस पे हमने एक्सेस दिया हुआ है इसको रीड राइट एग्जीक्यूट। अब हम लोग क्या करते हैं, टेस्ट टू जो हमारा ग्रुप है उस पर एक यूजर बना है टेस्ट टू के नाम से ही, ठीक है, उस पर हम लोग स्विच करते हैं। हमने स्विच कर गया, अब उस डायरेक्टरी पे जाते हैं, सी डी acl करते हैं। अब देखिए यहाँ पे पहले हम लोग चेक कर लेते हैं कोई फाइल है क्या। अब यहाँ पे एक फाइल बनी हुई है, ठीक है, इसका ओनरशिप है जो हमारा टेस्ट वन है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक फाइल बनाते हैं टेस्ट टू के ओनरशिप में, ठीक है, फाइल वन के नाम से। अब यहाँ पे देख लेते हैं दोबारा। अब जो ये हमारी फाइल बनी है टेस्ट टू के ओनरशिप में बनी है, ठीक है, और इसका ग्रुप भी हुआ हमारा टेस्ट टू। इस तरह से हम लोग ग्रुप पे भी लगा सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि acl रिमूव कैसे करते हैं। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं हम लोग इसका परमिशन।
ये acl लगा हुआ है इसलिए यहाँ पे आपका प्लस सिंबल आ रहा है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, acl को रिमूव करते हैं। तो उसके लिए कमांड होती है setfacl हाइफन एक्स, उसके बाद आप जिस यूजर को हटाना चाह रहे हैं, अब हम चाह रहे हैं कि टेस्ट वन को यहाँ से रिमूव करने के लिए, ठीक है। तो उसका यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम दे देते हैं। अब चेक करते हैं हम लोग कि टेस्ट वन जो है हमारा हटा या नहीं हटा। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ जो हमारा ग्रुप ऐड है, यूजर हमारा रिमूव हो गया है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एक नया डायरेक्टरी क्रिएट करते हैं। A C L D I R one के नाम से एक डायरेक्टरी हमने क्रिएट करते हैं, ठीक है। अब इसका परमिशन चेक कर लेते हैं हम लोग। अब देखिए इसमें हमारा अभी कोई acl लगा हुआ नहीं है। इसका getfacl भी देख लेते हैं। अब देखिए इसमें हमारा अभी कोई acl लगा हुआ नहीं है, ठीक है। ये हमारा अभी कुछ भी नहीं लगा हुआ है। अब हम चाह रहे हैं कि जो इसमें acl लगा हुआ है सेम जो है हमारा इस डायरेक्टरी पे लग जाए, ठीक है। या तो उसको आपको मैनुअल करना पड़ेगा या तो आप जो है कि कमांड के थ्रू भी आप कर सकते हो। तो हम कमांड के थ्रू आपको बता देते हैं कि एक साथ कैसे लग जाएगा। तो उसके लिए कमांड होती है getfacl, उसके बाद हम किसका कॉपी करना चाह रहे हैं, इसका करना चाह रहे हैं, ठीक है। ये डायरेक्टरी का नाम, उसके बाद पाइप, उसके बाद setfacl, उसके बाद hyphen hyphen set hyphen file, उसके बाद इक्वल, उसके बाद हाइफन, उसके बाद आप कहाँ पे करना चाह रहे हो, हम करना चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं A C L D I R one पे, ठीक है। इंटर कर देते हैं। अब हम लोग चेक करते हैं getfacl A C L D I R one, ठीक है। अब देखिए जो हमारा पहले क्या था, ये हमारा परमिशन था। अब देखिए यहाँ पे A C L D I R का जो हमारा acl का परमिशन था सेम हमारा कॉपी हो गया है A C L D I R one पे, कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं पड़ा, ठीक है। मैनुअल करने की ज़रूरत नहीं है। डिफ़ॉल्ट acl कॉपी करते हैं तो एक हम लोग डायरेक्टरी क्रिएट करते हैं दोबारा, M K D I R A C L directory two के नाम से बनाते हैं, ठीक है। अब इसका हम लोग चेक कर लेते हैं acl.
getfacl, उसके बाद यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए इसमें अभी acl लगा हुआ नहीं है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, दोबारा डायरेक्टरी वन का acl चेक करते हैं, getfacl डायरेक्टरी वन। अब देखिए इसमें जो हमारा लगा हुआ है सिर्फ ग्रुप पे लगा हुआ है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्टरी जो टू है इसमें हमारा डिफ़ॉल्ट acl हमारा कॉपी हो जाए, तो उसको कैसे करते हैं, तो उसके लिए कमांड क्या होती है, getfacl hyphen hyphen access, उसके बाद यहाँ पर डायरेक्टरी का नाम acl डायरेक्टरी वन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे pipe space setfacl, उसके बाद हाइफन डी, उसके बाद हाइफन एम, उसके बाद हाइफन, उसके बाद यहाँ पे डायरेक्टरी का नाम, यहाँ पे डायरेक्टरी टू आएगा, ठीक है। अब हम लोग चेक कर लेते हैं acl getfacl, यहाँ पे डायरेक्टरी टू। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा डिफ़ॉल्ट acl कॉपी हो गया है। यदि आपको और डिटेल्स में देखना है तो यहाँ पे आपको मेन करना है और उसके बाद setfacl, तो ये देखिए यहाँ पे सारे जो है ऑप्शन इसके यहाँ पे है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।